नमस्कार दोस्तों, आलू प्याज पनीर के पकौड़े खा खा के थक चुके हो, बोर हो गए हो तो अब ट्राई करो ये कटहल के पकौड़े जो कि टेस्ट में बिल्कुल नए हैं, बिल्कुल अलग होता है। खाने में बहुत टेस्टी, बहुत क्रिस्पी होता है और बनाना तो बहुत ही आसान है। रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आने पर लाइक शेयर कमेंट करना प्लीज़ नहीं भूलिएगा। हमने यहाँ पे ले लिया है आधा केजी कटहल जो कि इस तरह से निकले हुए आते हैं और इसको जब आप काटेंगे तो अंदर से इसके बीज आते हैं और बीज के ऊपर एक पतला सा लेयर इसका कवर होता है तो बीज को भी हमें हटा देना है और इसके नीचे जो ये पतला वाला कवर होता है, इसका कोट होता है, वो भी हमें निकाल देना है। तो बस इसको हमें यूज करना है और हमारे साइड इसे कोआ या खोआ कुछ बोला जाता है, आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है ज़रूर बताइएगा। और इस मौसम में ये बहुत ज़्यादा मिलता है और इसी का ये जब पक जाता है ना तब वो पका हुआ कटहल भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। और मैं इसे फ़र्स्ट टाइम बनाने जा रही थी लेकिन और फ़र्स्ट टाइम खाने भी जा रही थी, लेकिन मैं अपना एक्सपीरियंस लास्ट में बताऊंगी कि कैसा लगा है। और इसको हमने सबको काट लिया है, काटने के बाद एक बड़े से बर्तन में निकाल लेंगे और उसके बाद इसको हम दो बार अच्छे पानी से धो के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए कटहल हमारा बिल्कुल साफ़ सुथरा हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे लगभग एक छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसको डाल के हम कम से कम पंद्रह से दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होगा ना, कटहल में नमक का स्वाद आ जाएगा और हल्दी से थोड़ा कलर आ जाएगा। तो यानी कि इसे मैरिनेट करके रख देना है इसका टेस्ट और फ्लेवर कलर आ, आने के लिए। तो यहाँ पे देखिए हल्दी और नमक को अच्छे से मिक्स कर दिया हमने। अब इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे और जितनी देर में इसके लिए हम चटपटा वाला बैटर बना के तैयार करेंगे। तो बैटर के लिए हमने ले लिया एक बड़ा सा बर्तन और उसमें लेंगे हम दो कप बेसन। बेसन में डालेंगे हम एक छोटी चम्मच अजवाइन, हाथों से क्रश करके भी ले सकते हैं। आधी छोटी चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर या फिर दरदरा कूट के भी आप ले सकते हैं। फिर डालेंगे हम इसमें लाल मिर्ची, थोड़ा डालेंगे धनिया जीरा का पाउडर, थोड़ा ही सा डालेंगे हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें गरम मसाला, दो चुटकी जैसा डालेंगे इसमें बेकिंग सोडा का और एक बड़ा चम्मच डालेंगे हम लहसुन और हरी मिर्ची का दरदरा कूटा हुआ पेस्ट। खलबट्टे में कूट लें या फिर आप मिक्सी के जार में भी पीस के ले सकते हैं। उसके बाद बारीक कटा हुआ ढेर सारा हरा धनिया डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक थिक वाला बैटर तैयार करेंगे, यानी कि गाढ़ा वाला घोल बनाएंगे, पतला इसके लिए बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो यहाँ पे दो चुटकी हमने सोडा का यूज किया है जिससे ये पकौड़े बहुत अच्छे फुले फुले बनेंगे और साथ ही बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो एक कप हमने पानी लिया था, उसको हमने दो से तीन बार में डाला है और थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते गई हूँ। एक कप पानी पूरा डालने के बाद इसको खूब अच्छे से हम फेंट लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि इसमें गुठली नहीं पड़ेगा, लम्स नहीं पड़ेगा। तो एक कप पानी के बाद हमने जब इसको पूरी अच्छे तरीके से फेंट लिया तो ये कुछ इस तरह से है, थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा पानी और लिया है, तो लगभग दो से तीन बड़े चम्मच पानी और लेंगे और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यदि इसका घोल गाढ़ा नहीं रहेगा, पतला हो जाएगा, तो फिर कटहल के ऊपर इसका कोटिंग नहीं आएगा। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। ये देखिए इसका जो गाढ़ापन है कुछ इस तरह से है। और अभी भी इसके बाद भी यदि आपको लगे कि कटहल में कोट नहीं हो रहा है, बहुत पतला पतला सा मतलब निकल जा रहा है, रह नहीं रहा है तो थोड़ा बेसन डाल के और इसको गाढ़ा कर सकते हैं। और इतने देर में देखिए कटहल भी यहाँ पे थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं, नमक हल्दी का अच्छा सा फ्लेवर और कलर इसमें आ गया है। अब इसमें एक एक करके इस तरह से डिप करते जाएंगे और फ्राई करते। तो इसे फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम पे गरम कर लेंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखेंगे और सारे कटहल को एक एक करके डिप करते जाएंगे बेसन के घोल में और इस तरह से हम तेल में डालते जाएंगे और दो मिनट इसे हम फ्राई होने देंगे। उसके बाद चम्मच या फिर पलटे के हेल्प से इसको हम पलट लेंगे। तो इसको पकने में टाइम लगता है, इसको फ्राई होने में टाइम लगता है क्योंकि कटहल बिल्कुल कच्चा होता है, लेकिन बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। आलू के पकौड़े जैसे जितना टाइम लगता है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो इसको आराम से पकने दें, लेकिन ध्यान रखेंगे कि फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे। यदि लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा पकौड़े और हाई पे बहुत जल्दी कलर आ जाएगा तो अंदर से कटहल कच्चा रह जाएगा। तो फ्लेम का खास ध्यान रखेंगे और जब अच्छा सा कलर इस तरह से आ जाएगा ना, गोल्डन ब्राउन कलर का, और ऊपर से क्रिस्पी दिखने लगेगा, तब हम इसे तेल से निकाल लेंगे। तो गर्मा गर्म ये पकौड़े बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, और जिसे भी खिलाइएगा ना आपको तारीफ़ ही मिलेगा। बहुत ही यूनिक टेस्ट होता है इस कटहल के पकौड़े का। तो आपको यदि कटहल मिल ले कहीं मार्केट में या फिर आपके घर पे हो तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सब्जी अचार तो हर कोई खाता है, बस इस पकौड़े को एक बार ज़रूर ट्राई करवाइएगा खुद को और खुद के फैमिली को। और ये देखिए अंदर से बहुत अच्छे तरीके से ये कटहल पक जाता है, ऊपर से जितना ही क्रिस्पी होता है अंदर से उतना ही सॉफ्ट और उतना ही टेस्टी होता है। तो इस आज की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।